नमस्कार, Shabd Sanchi के समाचार बुलेटिन में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं बड़ी खबरों से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को केरल के वायनाड में लैंडस्लाइड प्रभावित इलाकों का दौरा किया। वो सुबह 11 बजे स्पेशल विमान से कन्नूर एयरपोर्ट पहुंचे। वहां से हेलीकॉप्टर से वायनाड गए। रास्ते में उन्होंने लैंडस्लाइड प्रभावित गांवों का हवाई सर्वेक्षण किया। मोदी ने वो जगह भी देखी जहां से 30 जुलाई की रात तबाही शुरू हुई थी। उन्होंने पीड़ितों से मुलाकात भी की। 17 महीने बाद तिहाड़ जेल से रिहा होने पर शनिवार सुबह सिसोदिया ने कनॉट प्लेस के हनुमान मंदिर में पूजा की। इस दौरान उन्होंने कहा कि बजरंग बली ने मुझे आशीर्वाद दिया है। अरविंद केजरीवाल पर बजरंग बली का बहुत कृपा है, उन्हें भी बजरंग बली का इसी तरह से आशीर्वाद मिलेगा। मंदिर में पूजा के बाद उन्होंने राजघाट पहुंचकर महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि अर्पित की। इसके बाद मनीष सिसोदिया ने आप ऑफिस में कार्यकर्ताओं को संबोधित किया। उन्होंने कहा, सुप्रीम कोर्ट ने संविधान का इस्तेमाल करते हुए तानाशाही को कुचला। भाजपा ने मुझे झूठे केस में फंसाया। केजरीवाल भी जल्द बाहर आएंगे। भगवान के घर देर है, अंधेर नहीं।
17 महीने ये आंसुओं, इन आंसुओं ने ही मुझे ताकत दी है 17 महीने जेल में। मैं जब राजघाट पे आपसे बात करके गया था तो कह के गया था शायद 7-8 महीने लगेंगे। मुझे उम्मीद थी कि 7-8 महीने में न्याय मिल जाएगा, लेकिन कोई बात नहीं, 17 महीने लग गए। 17 महीने लग गए, लेकिन जीत सच्चाई की हुई है, जीत ईमानदारी की हुई है। इसीलिए कहते हैं कि भगवान के घर पे देर है लेकिन अंधेर नहीं है। भगवान के घर पे देर हो सकती है लेकिन अंधेर नहीं हो सकती है। इनकी तो बड़ी कोशिशें करी इन्होंने, संजय भाई के ऊपर, मेरे ऊपर, अरविंद जी के ऊपर, पार्टी के और नेताओं के ऊपर, देश के सख्त से सख्त कानूनों की सख्त से सख्त धाराएं लगा के इनको बंद कर दो झूठे सच्चे केस में, और ऐसी ऐसी धाराएं लगा दो जो दुनिया भर में आतंकवादियों के ऊपर लगाई जाती हैं, ऐसी ऐसी कानूनों की धाराएं लगा दो जो दुनिया में ड्रग माफिया के ऊपर लगाई जाती हैं, ऐसी ऐसी धाराएं लगा के इन्होंने सोचा इनको जेल में बंद कर दो तो जैसे आतंकवादी को जेल में डाल देते हैं तो सड़ता रहता है, जैसे ड्रग माफिया को जेल में डालते हैं तो दुनिया में सड़ता रहता है। इन्हें लगा अरविंद केजरीवाल, मनीष सिसोदिया और संजय सिंह को भी जेल में डालेंगे तो सड़ जाएंगे, लेकिन आपके आंसुओं की कीमत है ये, आपके आंसुओं की ताकत है ये कि जेल के ताले भी पिघल जाते हैं।
कोलकाता के सरकारी हॉस्पिटल में शुक्रवार 9 अगस्त को पोस्ट ग्रेजुएट ट्रेनी महिला डॉक्टर की डेड बॉडी मिली। शुरुआती जांच में पता चला है कि रेप के बाद डॉक्टर की हत्या की गई है। ट्रेनी डॉक्टर का अर्धनग्न शव हॉस्पिटल के सेमिनार हॉल में मिला। पुलिस के अनुसार डॉक्टर की आंख, मुंह और निजी अंग से खून बह रहा था। उसके शरीर के अन्य हिस्सों में भी चोटें थीं। गर्दन की हड्डी भी टूटी हुई थी। 31 साल की trainee doctor chest medicine department में पीजी सेकेंड ईयर की स्टूडेंट थीं। घटना के बाद मेडिकल स्टूडेंट्स, भाजपा, कांग्रेस और वाम दलों ने अस्पताल के बाहर विरोध प्रदर्शन किया। सीएम ममता बनर्जी ने शनिवार को कहा, मामले को फास्ट ट्रैक कोर्ट में भेजा जाएगा, दोषी को फांसी की सजा देने की मांग करेंगे। उत्तर प्रदेश में तेज बारिश के कारण 5 जिलों में बाढ़ जैसे हालात हैं। बलिया, वाराणसी में गंगा खतरे के निशान से ऊपर बह रही है। वाराणसी में घाटों के किनारे के 500 से ज्यादा मंदिर गंगा में डूबे हुए हैं। प्रयागराज में गंगा और यमुना नदी का पानी 1200 घरों में घुस चुका है। शहर में करीब 5 लाख लोग बाढ़ से प्रभावित हैं। उधर बिहार में गंगा और गंडक समेत कई नदियां उफान पर हैं। बिहार में बीते 24 घंटे में बिजली गिरने से 5 लोगों की मौत हो चुकी है। मौसम विभाग ने 17 राज्यों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। वहीं मध्य प्रदेश में चक्रवात और मानसून ट्रफ लाइन की वजह से 22 जिलों में तेज बारिश का अनुमान है। मौसम विभाग ने श्योपुर और शिवपुरी में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। हालांकि 11 अगस्त से बारिश की एक्टिविटी घट जाएगी। कानपुर में 70 साल के मौलाना ने 8 साल की बच्ची से रेप की कोशिश की। गनीमत रही कि पड़ोसी ने मौलाना को देख लिया और समय रहते दरवाजा तोड़कर बच्ची को बचाया। घटना ग्वालटोली क्षेत्र की है। पकड़े जाने पर मौलाना गिड़गिड़ाने लगा और धर्म की दुहाई देकर हाथ पैर जोड़ने लगा। वहीं परिजनों को देखते ही बच्ची उनसे लिपटकर रोने लगी। रोते हुए मौलाना की करतूत को बताया। मोहल्ले के लोगों ने पहले तो पंचायत करके मामले को निपटाने की कोशिश की, लेकिन इस बीच मौका देखकर मौलाना फरार हो गया। तब परिजनों ने पुलिस को सूचना दी। इस दौरान सैकड़ों लोगों की भीड़ जमा हो गई। लोग मौलाना की गिरफ्तारी को लेकर हंगामा करने लगे। माहौल को देखते हुए शुक्रवार रात इलाके में पीएसी तैनात करनी पड़ी। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने श्योपुर से प्रदेश की 1 करोड़ 29 लाख लाडली बहनों के खातों में 1500-1500 रुपए के हिसाब से 1897 करोड़ रुपए की राशि ट्रांसफर की। इसमें लाडली बहना योजना की राशि के रूप में 1250 रुपए और 250 रुपए रक्षाबंधन के लिए शामिल हैं।
सीएम शनिवार को श्योपुर जिले के विजयपुर में आयोजित स्व सहायता समूह सम्मेलन तथा रक्षाबंधन एवं श्रावण उत्सव कार्यक्रम में शामिल हुए। यहां उन्होंने सिंगल क्लिक के माध्यम से लाडली बहनों के खाते में रुपए भेजे और बहनों को शुभकामनाएं दी। साथ ही 450 रुपए में गैस सिलेंडर रिफिल योजना के अंतर्गत 25 लाख से अधिक बहनों के खाते में 52 करोड़ रुपए भी ट्रांसफर किए। Rewa जिले में Tamra गांव में शौचालय के टैंक के लिए बनाए गए गड्ढे में डूबने से 3 सगी बहनों की मौत हो गई। तीनों बहनें नागपंचमी पर कपड़े की गुड़िया बनाकर पूजा करने के बाद उन्हें पानी में विसर्जित करने के लिए गई हुई थीं, तभी ये हादसा हो गया। तीनों बहनें Sonali, Tanvi और Jhanvi, जिनकी उम्र क्रमशः 9, 7 और 6 वर्ष थी, खेल खेल में कपड़े की गुड़िया लेकर पानी से भरे टैंक में उतरी और गहरे पानी में समा गईं। जब घर वालों को बच्चियां काफी देर तक नहीं दिखीं तो उन्हें ढूंढने लगे। इस दौरान टैंक के पास पुतलियां, चुनरी और पूजा का सामान पड़ा था, जिसके बाद परिजन तुरंत पानी में छलांग लगाने लगे। गहराई में जाकर देखा तो एक एक कर तीनों बच्चियां मिल गईं, लेकिन तीनों की मौत हो चुकी थी। वहीं Mauganj में भी ऐसी ही एक घटना सामने आई है, जहां नागपंचमी में गुड़िया बहाने गए 13 साल के बच्चे की बावली में डूबने से मौत हो गई। घटना नईगढ़ी में कुसहा गांव की है, जहां नागपंचमी पर राहुल यादव अपने साथियों के साथ पुतलियां बहाने बावली गया हुआ था। इस दौरान वो गहरे पानी में गिर गया। जननी शिशु सुरक्षा कार्यक्रम के तहत प्रदेश भर में निःशुल्क सोनोग्राफी सेवा सुविधा का शुभारंभ किया गया, जिसके तहत अब निजी संस्थाओं में भी निःशुल्क सोनोग्राफी और इलाज की सुविधा मिल पाएगी। राज्य स्तरीय कार्यक्रम का आयोजन मेडिकल कॉलेज ऑडिटोरियम Rewa में किया गया, जिसके मुख्य अतिथि डिप्टी सीएम और स्वास्थ्य मंत्री राजेंद्र शुक्ल रहे। इस दौरान डिप्टी सीएम ने बताया कि इस सुविधा की शुरुआत प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान के अंतर्गत की गई है, जिसके तहत शासकीय संस्थाओं में गर्भवती महिलाओं का विशेषज्ञ चिकित्सकों द्वारा निःशुल्क जांच और उपचार किया जाएगा। इसके साथ ही हर माह की 9 और 25 तारीख को गर्भवती महिलाओं को अब चिन्हित प्राइवेट सोनोग्राफी केंद्रों पर भी निःशुल्क सोनोग्राफी सुविधा मिल सकेगी। ये पहल प्रदेश में गर्भवती महिलाओं और नवजात शिशुओं के स्वास्थ्य के लिए सहायक होगी, जिससे मातृ एवं शिशु मृत्यु दर को नियंत्रित करने में मदद मिलेगी। सतना शहर के औद्योगिक क्षेत्र में प्रशासन की संयुक्त टीम ने छापामारी कर नकली बोरियां बनाने की एक फैक्ट्री पकड़ी है, जिसमें सरकारी ब्रांड की खाद की बोरियां बनाई जा रही थीं। जानकारी के मुताबिक एसडीएम रघुराजनगर ग्रामीण राहुल सिलाड़िया और डीडीए मनोज कश्यप ने पुलिस बल के साथ शहर के इंडस्ट्रियल एरिया में दबिश देकर नकली बोरियों के बड़े मामले का भंडाफोड़ किया।
साई सिमरन पॉलीमर्स के नाम से चल रही इस फैक्ट्री का संचालन गंगाराम होतवानी, पप्पू और मनीष होतवानी मंशी कर रहे थे। जांच करने पहुंची टीम को यहां सरकारी खाद के ब्रांड IPL DAP की बोरियां बनती मिली। बड़ी मात्रा में यहां रॉ मटेरियल भी पाया गया। करीब 1000 तैयार बोरियां भी पाई गईं। इस बारे में जब SDM और DDA ने वहां मौजूद कर्मचारियों और संचालकों से सवाल जवाब किए तो वो इसका कोई जवाब नहीं दे पाए। घंटों चली कार्यवाही के दौरान प्रशासन ने फैक्ट्री से बोरियां जब्त कर ली हैं। SDM Rahul Siladia ने बताया कि फैक्ट्री में छापामारी कर जांच शुरू कर दी गई है। इसका पूरा नेटवर्क खंगाला जाएगा और वैधानिक कार्यवाही की जाएगी। Mauganj कलेक्टर अजय श्रीवास्तव अचानक महिला बाल विकास कार्यालय नई गढ़ी पहुंचे, जहां कार्यालय के दरवाजे तो खुले थे लेकिन चपरासी के अलावा कोई भी जिम्मेदार अधिकारी कर्मचारी मौके पर नहीं मिले। कार्यालय की ये स्थिति देखकर कलेक्टर भड़क गए और खासी नाराजगी जताई। उन्होंने लापरवाह अधिकारियों व कर्मचारियों को नोटिस जारी कर कार्रवाई के निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा है कि इस प्रकार की लापरवाही कतई बर्दाश्त नहीं की जाएगी। कलेक्टर ने महिला बाल विकास कार्यालय के जर्जर भवन का भी जायजा लिया। इस दौरान जनपद CEO कल्पना यादव ने बताया कि ये काफ़ी पुराना और जर्जर भवन है जो कभी भी गिर सकता है। इसके बारे में जानकारी SDM को भेजी जा चुकी है। कलेक्टर ने महिला बाल विकास कार्यालय को दूसरे भवन में संचालित करने के लिए निर्देशित किया है। Mauganj जिले में लगातार हो रहे अवैध निर्माण के चलते जल निकासी की समस्या खड़ी हो गई है। Mauganj के वार्ड 4 और नई गढ़ी के वार्ड 15 में लोगों के घरों में बारिश का पानी भर गया है। आलम यह है कि 3 दिन से लोग घरों में कैद हैं। घर के अंदर और बाहर घुटने भर पानी भरा हुआ है। करीब 2 दर्जन लोग इस समस्या से जूझ रहे हैं। लोगों को अब मकान के गिरने का भी डर सताने लगा है। प्रभावित लोगों ने प्रशासन से मदद की गुहार लगाई है। Mauganj जिले में लौर थाना क्षेत्र के जुर्मनिया गांव के पास हुए सड़क हादसे में युवक की जान चली गई। बताया जा रहा है कि घर के बाहर टहल रहे अंशुल द्विवेदी को बाइक सवार ने टक्कर मार दी, जिससे अंशुल गंभीर रूप से घायल हो गया और अस्पताल ले जाने से पहले ही उसने दम तोड़ दिया। वहीं बाइक सवार भी घायल हुए हैं। आसपास के लोगों ने बताया कि एक बाइक में 3 लोग सवार थे और नशे में थे, जिनकी लापरवाही से ये हादसा हुआ। Rewa शहर के विश्वविद्यालय थाना क्षेत्र के अरुण नगर में बाइकर्स गैंग ने फिर चैन स्नेचिंग की वारदात को अंजाम दिया है। घटना की खबर मिलते ही पुलिस तुरंत मौके पर पहुंच गई, लेकिन आरोपियों का अभी तक पता नहीं चल पाया। बताया जा रहा है कि पीड़िता शकुंतला त्रिपाठी सुबह अपने घर के सामने कुछ महिलाओं के साथ बात कर रही थी, तभी बाइक सवार 2 बदमाशों ने उनसे किसी का पता पूछा। जब वो पता बताने लगी तभी आरोपियों ने बड़ी सफाई से उनके गले से चैन खींच ली और फरार हो गए।
आइए चलते चलते नेताओं की लाठीबाजी के हुनर को देखते हैं। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने शनिवार को टीकमगढ़ में लाठियां घुमाई। वे लाडली बहना उपहार और आभार कार्यक्रम में शामिल होने गए थे। इससे पहले जबलपुर के कांग्रेस और भाजपा के दो विधायक भी अखाड़े में लाठी घुमाने की कला को लेकर चर्चा में रहे हैं। 5 दिन पहले पूर्व मंत्री पाटन विधानसभा क्षेत्र से भाजपा विधायक अजय बिश्नोई ने एक मंदिर में लाठी घुमाई थी। वहीं अब पूर्व मंत्री एवं कांग्रेस विधायक का भी ऐसा ही वीडियो सामने आया है। दरअसल शुक्रवार रात नागपंचमी के मौके पर जबलपुर के बड़ी खेर माई मंदिर के पास एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। कार्यक्रम में पूर्व मंत्री और विधायक लखन घनघोरिया ने भी अखाड़े में पूजा अर्चना के बाद अखाड़े की परंपरा के अनुसार लाठी घुमाई। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। कल फिर हाजिर होंगे नई खबरों के साथ। जुड़े रहिए Shabd Sanchi से। अब दीजिए इजाजत। नमस्कार।